भीश्म कीता में अर्जुन को भगवान, भीश्म फितमा बाणों के सेया पर पड़ी रेतर पहते हैं अर्य आर्जुन, चार तरह का भोजन बिखार होता है पहला जिस भोजन की थाली को ठोकर लग गई, वो नाली में पड़े हुए खीचड़ के बराबर होता है दोसरे नमबर का भोजन जिस भोजन की थाली को लांग कर चले गया वो भोजन धश्टा के बराबर होता है कंदगी के बराबर तीसरे नमबर का भोजन जिस भोजन की थाली में बाल पड़ा हो केश पड़ा हो वो दरीदृता देने वाला होता है और चोथे नमबर का भोजन अरजुन अगर पती और पत्नी अगर एक ही ठाली में भोजन कर रहे हैं तो वो मदीरा के तुल्ले होता है यदि पती और पत्नी एक ही ठाली के अंदर बेख कर भोजन कर रहे हैं तो वो मदीरा के तुल्ले है भीश्मत नीता पती अर्जुन पती के जीमने के बाद अगर पत्नी उसी थाली में भोजन करती है तो चारो धाम के परशाद से बड़ा महा परशाद बन जाता है और यदि पती और पत्नी का नियम है कि हम तो साथ ही भोजन करते हैं तो हाथ जोड कर निवेदन है, साथ भोजन करो मना नहीं है, दो थाली अलग-लग लगाओ. पर पती के साथ वेगतर एक थाली में खाना, रोज़ परकी दिन मदिरापन निगनने के बराबर है. मदिरापन. कई लोग करते हैं एक ही थाली में भोजन करो तो प्रेम बढ़ता है प्रेम बढ़ता है शिम महापुरार की कता कती है पती और पत्नी अगर एक ही थाली में भोजन करते हैं एक ही थाली में अगर पत्नी भोजन करते हैं तो उस घर की दशा देखियेगा उस घर के बच्चे कभी भी बिद्ध्या में उत्तम नहीं निकल सकते उस घर के बच्चे कभी भी मारगी नहीं निकल सकते मारग से विचली तहीं निकले क्योंकि मदिरा के नशे में पेदा कुए तो सुन अरजुन सुन यदि बेटी कुमारी है और बाप के साथ में बेट कर भोजन करती है तो उस बाप की कभी अकाल मोत नहीं होती है क्योंकि बेटी बाप के काल का हरन कर लेती है बेटी कुमारी है बेटी की शाधी हो जाए जब ले वो पिता के साथ भोजन ना करे क्योंकि गोतर बदल गया पर बेटी जब तक कुमारी है बाप के साथ बेट कर भोजन करेगी तो बाप के काल को हरन कर लेती है ये उसी तरहा जिसे एक गाय बिया गई हो और एक गाय कुमारी हो महराज बियाई हुई गाय का गोबर से लीपने से जादा फलताई होता है कुमारी गाय का गोबर से लीपना हो जादा फल रही है बचिया के गोबर से लीपना कुमारी गाय के गोबर से जो ब्याई ना हो कितना कितना सास्तर प्रमान देता है महाराज कई लोग तुखी भी हो रहे होंगे आज हमारी कत्था सुनकर कि भगवान गुर्जी आपने कह दिया कि ये थाली में भोजन मत करो और हम तो इत्ते साल से करते हुए आ रहे हैं और अलग-अलग करेंगे और ऐसा और वेसा कई लोग तो चेनल ही बनगे शुमाह पुराण की कथा करती है यदी आप भगवान विश्मू के मंदिर गए हो सतिनरेन भगवान के मंदिर गए हो राम मंदिर गए हो पृष्ण मंदिर गए हो दत्य मंदिर गए हो किसी भी देवता के मंदिर में जाते हो वहां का परशार आप 15 दिन 20 दिन तक रख सकते हो पर शंकर का परशाद रात भर नहीं रखाता, क्यों? क्योंकि शंकर का परशाद एक दोपहर संध्या तक आपका है, रातरी को नो बचकर पंदरा मिनिट तक शंकर का परशाद आपका है साथ, शंकर भगवान ने जो बारो की रचना करी थी, घड़ी की रचना भगवान शंकर करने करी टिथी और समय की रचना भहग्वान संक्र करें एकए घड़ी एक में पल एक में ति एक नक्षक्त्र समय की सबकी रचना शंकर करें है। सबको केम नर्वदा पुराण है करती है चैंड को भारी रोग हो कोई कैंसर जैसे भीमारी हो गई कोई किड़णी ही खराब हो गई कोई रीवर ही वैकाल हो गया कोई बढ़ी खुछें केंगैं कि पंड़े जी हम को संकर भाजवान का भी करवाना है कुर से टाइन करवाना चाहिए तो उसका भी समय शिव महापुरान निश्चित करती है उसका भी समय हमारी अलिंगुपुरान निश्चित करती है उसका भी समय नर्वदापुरान निश्चित करती है तो कुमार खंड के अंदर शिव महापुरान के बंडन करा गया कि 9 बचकर 15 मिनिट राक्तरी को कोई बिमार व्यक्ति का यदि उसके हाथ से अविशेक प्रारम कराया जाए या उसके ही पुल का उसके ही गोतर का व्यक्ति शंकर का अविशेक करता है और शंकर के नाम का स्मरण करता है तो वो अविशेक तो करे साथ में जो मनोरती है यजमान है वो महामर्तिम्जे मंतर का जाब करे तो कहते हैं रोग समाप्ती की और आना ब्रारम्द हो जाता है रोग समाप्ती की और आना रोग समाप्ती की और पहुचना प्रागवान सनकर कि पावन तथा करती है एक कलश के अंदर महाराज दूद ले लीजिए उसमें काली तिल्ली डाल दीजिए थोड़ा सा आउला सुखा आउला बजार मिलता है उसको डाल दीजिए बजार में अगर बीला बीला मिल जाए बील पत्री में जो फल लगते हैं बीला का गुर्दा बीले के अंदर का बाद अगर बीला नहीं मिले तो बज़ान में सुखा बीला मिलता है इस पर शकरा कर, कोई पलंग पर खड़ाओ तो उसका हाथ का इस पर शकरा, जो स्वस्त है, उसके उपर से उतार कर, बागवान शंकर को लिजा कर, वो बीले का उप्टन शिवलिंग पर लगा दे, और जो जल है, वो शंकर जी को समर्पीत करे, कौन सा मंत्र बोलना है, उस मंत सा, दोहा की बिंदी, सहा, ओम, जूम, सहा, ओम, जूम, सहा, इस मंत्र का जाब करते हुए, जो दूद चणा देता है, उप्टन लगाकर, उसकी बिमारी उसका रोक समाप्त हो जाता है, बहुत ध्यान देना, उसी चणाए हुए जल को, दूद को, उस उप्टन के भाग को थोड़ा सा लिया ही है, जिस बच्चे को निमोनिय की मिमारी है, जिसका बुखान में उतर रहा हो, उसके मस्तक पर लेपन कर दीजिए, हिरदेचित पर लगा दीजिए, महाराज, उसके बाद में, उस बच्चे को बस्तर से गिले बस्तर से पोच दीजिए, उस बस्तर को ज योम, जूम, सहा, इस मंत्र का बस इस्समन करता है। यूम, जूम, सहा, मंत्र का स्समन करिये और शिक्षिड राज मार्ड Analysis कर ये जो शटी माता ने भलव्यों संक्र से विभा के प्रथम में कहीं से पाच मुखी रुद राक्ष मिल जाये और पांच मुखीर उद्राक्ष को तांबे के कलश में जल भरकर उसमें डाल दो किसी चम्मच से उद्राक्ष को निकाल लो आद गंटे डालने के दा माराज शमी का एक पत्ता समी पत्र और शमी का एक पत्ता ले जाकर समी पत्र कुले जाकर शिवलिंग पर रख कर पाँच मखी रुद्राप्ष का जल अपनी कामना करकर